गंगर पूजन वीधी सर्व प्रथम चौकी लगाकर उस पर साथिय बनाकर पूजन किया जाता है जिसके उपरान पानी से भरा कलस उस पर पानके पांच पत्ते उस पर नार्या लगते हैं ऐसा कलस चौकी के दाहिनी और रखते हैं अब चौकी पर सवा रुपिया और सुपारी रखकर फूजन करते हैं फिर चौकी पर होली की राक या काली मिट्टी से सोला छोटी छोटी पिंडी बनाकर उसे चौकी पर रखा जाता है उसके बाद पानी से छीटे देकर कुमकुम चावल से पूजा की जाती है दिवार पर एक पेपर लगाकर कुमारी कन्या आठाठ और विवाहिता सोला सोला टिक की क्रमसा कुमकुम हल्दी महंदी काजल की लगाती है उसके बाद गंगोर के गीत गये जाते हैं और पानी का कलस साथ रक हाथ में दूब लेकर जोड़े से सोला बर गंगोर के गीत के साथ पूजन करती है तदू परांगोर कहानी गनेश जी की कहानी उसके बाद पाते के गीत गाकर उसे प्रणाम कर भगवान सुरिय नरायन को जल चरहा कर अरक देती है ऐसी फूजन वैसे तो फूरे सोला दिन करते हैं परंट उसुग के साथ दिन ऐसे फूजन के बाद सात्वे दिन सितला सब्तमी के दिन सायम काल के गाजे बाजे के साथ गंगोर भगवान वा दो मिटी के कुंडे कुमार के यहां से लाते हैं अश्टमी से गंगोर के तीज तक हर सुवा बीजोरा जी की जो की फुलों से बनता है उसकी और जो दो कुंडे हैं उसमें गेहूं डाल का जुआरे बोई जाते हैं गंगोर की जिसमें इसरदास जी गंगोर माता की मालन माली की ऐसे दो जोडे और विमलदास जी की ऐसे कुल पांच प्रतिमाय होती है, इन सभी का पूजन होता है, प्रति दिन और गनगोर की तीज को उद्यापन होता है, और सभी चीज विशरजित होती है, जै गनगोर माता।